नमस्कार, आप सबका टारगेट विथ alok में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल। कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आपकी परीक्षाओं के लिए कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस सेट जारी है और विगत जितने भी आपने टेस्ट देखे, जितने भी आपने क्वेश्चन सेट की प्रैक्टिस देखी, आपका जो फीडबैक मुझे मिल रहा है, मैं उससे बहुत प्रोत्साहित हो रहा हूं कि बच्चे लाभान्वित हो रहे हैं। यदि आप लाभान्वित हो, आपकी सफलता के लिए प्रैक्टिस सेट किसी भी दृष्टिकोण से उपयोगी हो, तो ये हमारी और इस संस्थान की सबसे बड़ी उपलब्धि है। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के इस प्रैक्टिस सेट में हमारा जो चैप्टर है इतिहास का, वो है मौर्य काल। भारतीय इतिहास का एक ऐसा कालखंड जहां से साम्राज्य रूपी विशाल मौर्य कालखंड का अध्ययन विस्तृत रूप से होता है और परीक्षाओं में अक्सर यहां से काफी प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों, इस क्रम में आपके सामने पहला प्रश्न है, सारनाथ के राज धर्मराजिका स्तूप का निर्माण करवाया था। प्रश्न बहुत साफ है, सारनाथ के धर्मराजिका स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? आपके सामने चार ऑप्शन है, अशोक, कनिष्क, मिनांडर और हर्ष। अशोक, कनिष्क, मिनांडर और हर्ष। सारनाथ का स्तूप विश्व प्रसिद्ध स्तूप है। सारनाथ का स्तूप अपने आप में उन स्तूपों में शुमार है जो आज भी काफी सुरक्षित और ख्याति लब्ध है। इस स्तूप का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? मुझे विश्वास है कि आप में से अधिकांश लोग जानते हैं, मुझे पूरा विश्वास है। तो चलिए इसका सही उत्तर देते हैं। और इसका निर्माण कराया था अशोक ने, जो मौर्य वंश का एक महान शासक है, उसी ने सारनाथ के धर्म राजिका स्तूप का निर्माण करवाया था। आप में से मुझे लगता है कि ज्यादातर लोगों का सही होगा। बहुत बढ़िया। <clears throat> आगे ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर टू, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौटिल्य कहाँ के निवासी थे? कौटिल्य जिसे चाणक्य भी कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं, वो कहाँ के निवासी थे? तक्षशिला, पाटलिपुत्र, वैशाली या श्रावस्ती? आपके पास चार ऑप्शन है। बहुत से बच्चे तो देखते ही बता, बता देंगे कि कहाँ का निवासी है कौटिल्य, लेकिन जिन्होंने नहीं पढ़ा, जिन्हें नहीं पता, उनके लिए तो बहुत चैलेंजिंग क्वेश्चन हो जाता है। इसलिए ऐसे क्वेश्चंस जो वन लाइनर होते हैं लेकिन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, इन प्रश्नों का अध्ययन करना और जानना बहुत जरूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से, क्योंकि साधारण प्रश्न यदि गलत हो जाते हैं तो ये समझ लीजिएगा कि व्यक्ति फाइट से ऑटोमेटिक बाहर हो जाता है। इसे साधारण प्रश्न गलत नहीं होने चाहिए। तो दोस्तों, कौटिल्य तक्षशिला के निवासी थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां के? कौटिल्य जो है तक्षशिला के निवासी हैं। आपको पता होगा सिंधु और झेलम नदियों के बीच में स्थित है तक्षशिला। और तक्षशिला जो है प्राचीन भारत ही नहीं विश्व के प्राचीनतम शैक्षणिक केंद्र में से एक है। भारत का तो प्राचीनतम शैक्षणिक केंद्र है ये। स्वयं कौटिल्य यहां पर अध्ययन तथा बाद में अध्यापन भी किए। कौटिल्य के साथ साथ चंद्रगुप्त मौर्य को कौटिल्य यहीं पर ले जाकर के शिक्षा दीक्षा देते हैं। तो मुझे विश्वास है कि आप में से अधिकांश लोगों का यह सही हुआ होगा। ओके, तो कौटिल्य कहाँ के निवासी थे? तो तक्षशिला के निवासी हैं कौटिल्य। बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो सूची आपके सामने दी गई है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। एक तरफ स्थान है और दूसरी तरफ क्या है? दूसरी तरफ है स्तूप। हमें बताना है कि कौन से स्थान पर कौन सा स्तूप है। या तो स्तूप है या भग्नावशेष है। भग्नावशेष मतलब खंडहर, खंडित वास्तु, खंडित स्थापत्य। कौशाम्बी, कुशीनगर, सारनाथ और श्रावस्ती, एक तरफ चार के चार के स्थान है और दूसरी तरफ क्या है? धमेक स्तूप, घोषिताराम मठ, रानाभर स्तूप और सहेत महेत। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आपके सामने चार विकल्प हैं ए बी सी डी, इसमें से अपने अपने जवाब को चुनिए और जवाब देने की कोशिश करिए।
अपना, देखिए, अपनी परीक्षा, अपना मूल्यांकन स्वयं से करना है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें से जवाब दीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, आइए देखते हैं। कौशाम्बी, अभी कुछ ही दिन पहले मैंने आपको बताया था, पिछले ही साइड टेस्ट में याद करिए, घोसिताराम बिहार। घोसिताराम जो मठ है ना, वो कौशाम्बी में है और बहुत महत्वपूर्ण है, इसे कई रूपों में अलग-अलग तरीके से पूछा जा चुका है। ओके, कुशीनगर में है रानाभर स्तूप, रानाभर, और इसे आप, इसे आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझिएगा। कुशीनगर में क्या है? रानाभर स्तूप। अब बचता है सारनाथ, तो सारनाथ बहुत ही महत्वपूर्ण है, सारनाथ में धमेक स्तूप भी है। ओके, धमेक। और अंतिम आपका जो बच रहा है वो देखिए, श्रावस्ती में, श्रावस्ती में ही सहेत महेत है। ओके, इस नाम से जाना भी जाता है। तो इस हिसाब से आपका आंसर क्या हो जाएगा? सी, दो तीन एक चार। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सब लोगों को इसे याद कर लेना चाहिए। कौशाम्बी, घोसिताराम मठ या बिहार, कुशीनार, कुशीनगर, रानाभर, सारनाथ, धमेक स्तूप और Shravasti, Sahet Mahet. Very very important. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चार, गुर्जरा लघु शिलालेख। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नामोल्लेख किया गया है, कहां स्थित है? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नामोल्लेख किया गया है, कहां स्थित है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश के दतिया जिले में, ऑप्शन सी राजस्थान के जयपुर जिले में, या ऑप्शन डी बिहार के चंपारण जिले में। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नामोल्लेख है, बताइए कहां स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर चार के, सभी लोग अपना जवाब दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अपना जवाब आप दे रहे होंगे, हमें इस बात का पूरा विश्वास है। और जिन लोगों ने इसका सही उत्तर मध्य प्रदेश का दतिया जिला लगाया है, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, मध्य प्रदेश का दतिया जिला, उन्होंने सही उत्तर दिया है। प्रश्न संख्या चार का सही उत्तर है मध्य प्रदेश का दतिया जिला। यहीं पर है गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का क्या है, नामोल्लेख है। दोस्तों आपको पता है कुछ ऐसे शिलालेख हैं जिसमें अशोक के नाम मिलते हैं, कुछ आगे उससे उससे संबंधित कुछ प्रश्न आगे दिए गए हैं। उन जगहों में अशोक के नाम मिलते हैं, अशोक का नाम कई तरह से मिलता है। कहीं देवानाम प्रियदर्शी सर्वाधिक लोकप्रिय नाम भी मिलता है, तो कहीं अशोक वर्धन भी मिलता है, कहीं सिर्फ़ अशोक मिलता है। इज इट राइट? तो ये बहुत महत्वपूर्ण है जानना अपने आप में भी कि गुर्जरा लघु शिलालेख है कहां, और क्लियर है कि यह है मध्य प्रदेश के दतिया ज़िले में। अगले क्वेश्चन तरफ़ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच, निम्नलिखित में से कौन स्रोत मौर्यों के नगर प्रशासन की विस्तृत विवरण प्रस्तुत करता है? आपके सामने चार स्रोत हैं और बताना है कि इनमें से वह कौन सा स्रोत है जो मौर्यों के नगर प्रशासन का विवरण देता है या प्रस्तुत करता है। ऑप्शन ए कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ऑप्शन बी मेगास्थनीज की इंडिका, ऑप्शन सी विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस, ऑप्शन डी अशोक का अभिलेख। इनमें से किससे हमें मौर्यकालीन नगरीय प्रशासन की भी जानकारी मिलती है? अपना अपना उत्तर तुरंत दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो चलिए अपना उत्तर चेक करिए, ध्यान समझिए। मेगास्थनीज ने इंडिका लिखा और इंडिका से हमें कई तरह के मौर्यकालीन जानकारी मिलती है। इंडिका में बताया गया है कि पाँच तरह की समितियाँ मिलकर के, कितने तरह की? पाँच तरह की समितियाँ मिलकर मौर्यकालीन नगर प्रशासन देखती थी, जो अलग-अलग कार्य देखती थी। प्रत्येक समिति में, ध्यान समझिएगा, छह तरह की समितियाँ, माफ करें, छह तरह की समितियाँ, और प्रत्येक समिति में पांच-पांच सदस्य थे। इस तरीके से कुल तीस सदस्य, तीस सदस्य मिलकर के मौर्यकालीन नगर प्रशासन देखा करते थे। इसकी जानकारी हमें मेगास्थनीज की इंडिका से प्राप्त होती है। बाय मिस्टेक इस बात को समझिएगा कि मेगस्थनीज की इंडिका आज लुप्त हो चुकी है। इसकी जानकारी हमें कुछ अन्य यूनानी विद्वानों के द्वारा प्राप्त होती है, किंतु आज हम इंडिका को कहीं प्राप्त नहीं करते। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर फाइव। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। निम्नलिखित में से कौन मौर्ययुगीन अधिकारी तौल मान का मतलब है माप तौल से, किससे है? माप तौल का प्रभारी था। देखिए, मौर्य काल में तीर्थ सबसे बड़े अधिकारी होते थे और अध्यक्ष विभागों के अपने अपने अधिकारी होते थे, हेड होते थे। तो सबसे बड़ा अधिकारी तो तीर्थ है, उसके बाद का अधिकारी अध्यक्ष है, जिसे मेगास्थनीज मजिस्ट्रेट कहता है। उसी मजिस्ट्रेट्स के बारे में पूछ रहा है कि मौर्य काल में कौन, क्या समझिएगा, मौर्यकालीन अधिकारी माप तौल या तौल मान का प्रभारी था, इनमें से कौन है? ऑप्शन ए पौतवाध्यक्ष, ऑप्शन बी पणयाध्यक्ष, ऑप्शन सी सीताध्यक्ष और ऑप्शन डी शून्याध्यक्ष। इज इट राइट? ये ध्यान रखिएगा। पौतवाध्यक्ष, पणयाध्यक्ष, सीताध्यक्ष और सुनाध्यक्ष। अपने अपने उत्तर भेजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने उत्तर बताएं, कौन माप तौल का अधिकारी था? और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुमेलित करने को भी देता है। बताइए, अब अपने उत्तर चेक करें। इसका सही जवाब है पौतवाध्यक्ष। पौतवाध्यक्ष जो है वह एक प्रमुख मौर्यकालीन अधिकारी है जो माप बाट का भी निरीक्षण करता है, माप तौल का निरीक्षण करता है। इज इट राइट? और यह ऐसा अधिकारी होना किसी राज्य में बहुत आवश्यक है, क्योंकि इससे व्यावसायिक नैतिकता का पता चलता है। कोई भी गलत न तौले, कोई गलत न मापे, मेजरमेंट सही है हो, इसके लिए बहुत जरूरी है ऐसे अधिकारी का होना, और हम मौर्य काल में इस तरह के अधिकारी को देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, अशोक का निम्नलिखित में से कौन सा एक अभिलेख कनक मुनि बुद्ध के अस्तित्व को प्रमाणित करता है? ध्यान समझिएगा। अशोक का एक ऐसा इंस्क्रिप्शन जो कनक मुनि बुद्ध के एग्जिस्टेंस को प्रमाणित करता है, आप बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन चार है। रुम्मिनदेई स्तंभ लेख, अभिलेख, निगाली सागर स्तंभ अभिलेख, सासाराम लघुशिला लेख और अहरौरा लघुशिला लेख। ये चार हैं आपके पास। इनमें से कौन सा है जो कनक मुनि बुद्ध के अस्तित्व को प्रमाणित करता है? अपने अपने उत्तर दीजिए। प्रयास ज़रूर करिए। आप जब प्रयास करते हैं तो गलतियाँ होने की संभावना रहती है, लेकिन जो गलतियाँ, गलतियों से डरता है, वो सीख नहीं सकता। इसे सीखने के लिए गलतियों से डरना नहीं है, सिर्फ़ आपको प्रयास करना है, अपना बेस्ट उत्तर देना है। अपना उत्तर दीजिए सभी लोग, आपके सामने चार ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सेवन, अपना उत्तर मिलाइए। अशोक का निम्नलिखित में से कौन सा एक अभिलेख कनक मुनि बुद्ध के एग्जिस्टेंस, अस्तित्व को प्रमाणित करता है? इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट समझिए, निगाली सागर स्तंभ अभिलेख is very very important. Nigali Sagar स्तंभ अभिलेख कनक मुनि बुद्ध के अस्तित्व को प्रमाणित करता है। इज इट राइट? इस तरह के प्रश्नों को आपको किसी तरीके से टैकल करना ही चाहिए। ऐसे प्रश्न से संबंधित कुछ बातें आपकी दूसरी प्रैक्टिस सेट में शामिल है, वहाँ हम इसका एक्सप्लेन भी करेंगे आपको। ध्यान दीजिएगा, यह बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आगे ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, <clears throat> किस इतिहास के अनुसार, इतिहासकार के अनुसार शिलालेखों में अशोक के जिस धर्म का प्रतिपादन किया गया है, वो वस्तुतः राजधर्म था। कहने का सीधा सा मतलब है कि कुछ विद्वान हैं जिनका यह मानना है कि अशोक के शिलालेखों में जिस धर्म का प्रतिपादन किया गया है, जिसे धम्म या धर्म का प्रतिपादन किया गया है, वो उसका राजधर्म है। उस, इनके, इनका यह तर्क है कि वो कोई सनातन हिंदू धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, आजीवक या कोई अन्य धर्म नहीं है, बल्कि एक राजधर्म है वो। आपके सामने ऑप्शन है Fleet, option A, option B B A Smith, option C R C Majumdar और ऑप्शन डी राधा कुमुद मुखर्जी। अपना जवाब ज़रूर दें। इस तरह के क्वेश्चंस मैं आपके सामने लाया हूँ, जो प्रश्न आपको बहुत इंपॉर्टेंट हैं और किसी न किसी परीक्षा में यह पूछता ही रहेगा कभी न कभी। Is very very important question question number eight इसका जवाब सभी लोग दीजिए और अपना जवाब चेक भी करिए। Question number eight most important है, बताइए क्या है सही उत्तर? Fleet, B A Smith, R C Majumdar, Radha Kumud Mukherjee. आपके सामने ये चार ऑप्शन है। अब अपना ऑप्शन चेक करिए। देखिए, आपको पूछता है कई बार अशोक के धम्म को या धर्म को राजधर्म किसने कहा? फ्लीट ने। इतिहासकार फ्लीट ने यह माना कि अशोक के अभिलेखों में जिस धर्म का वर्णन है, प्रतिपादन है, वो कोई प्रचलित धर्म, हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म नहीं है, बल्कि एक राजधर्म है, एक राजा का धर्म है कि एक राजा अपनी प्रजा को कैसे देखना चाहता है, एक राजा अपनी प्रजा से क्या अपेक्षा करता है, एक राजा अपने प्रजा को जीवन जीने के श्रेष्ठ निर्देश देता है, एक राजा यह चाहता है कि उसके राज्य में शांति कैसे बनी रहे। राजा का यह दायित्व है कि वह अपने प्रजा की सुरक्षा के साथ-साथ प्रजा के प्रजा को जीवन जीने का श्रेष्ठ मार्ग प्रदान करे। राजा का यह भी कर्तव्य है कि वह ऐसे मूल्यों का निर्धारण करे जो किसी एक धर्म संप्रदाय से न जुड़, जुड़ा होकर संपूर्ण राजधर्म से जुड़ा हो। फ्लिट महोदय का मानना है कि अशोक का धम्म या उसके शिलालेखों में जो धम्म प्रतिपादित है वो वास्तव में एक राजधर्म है, कुछ अन्य नहीं। इज इट राइट? आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस मौर्य स्तंभ, याद करिएगा, किस मौर्य स्तंभ या किन स्तंभों पर सिंह शीर्ष का है? ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किस मौर्य स्तंभ या किन स्तंभों पर सिंह शीर्ष का है, मतलब टॉप पर जाकर क्या है, सिंह बना है, शीर्ष पर सिंह है। पहला सारनाथ स्तंभ, पहला मतलब ये जो स्टेटमेंट है, अभी विकल्प नहीं, इसमें चार पहले स्टेटमेंट है, सारनाथ स्तंभ, सांची स्तंभ, कोल्हुआ स्तंभ तथा लौरिया नंदनगढ़ स्तंभ। ये चार स्तंभ है। इन चारों स्तंभों पर चार जगह के नाम दिए गए, कहां कहां से शीर्ष पर सिंह पाया गया है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी एक और दो, ऑप्शन सी एक दो और तीन तथा ऑप्शन डी सभी, यानी एक दो तीन और चार। सोच समझकर उत्तर दीजिए, लेकिन उत्तर जरूर दीजिए। और ऐसे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है और चर्चित क्वेश्चन है, चर्चित क्वेश्चन। आपके सामने यही चार विकल्प है, इसके आधार पर अपना उत्तर जरूर दीजिए। बताइए क्वेश्चन नंबर नाइन, अशोक के स्तंभ। अपना उत्तर चेक करिए और एक क्वेश्चन जिसका सही हो अपने में जोड़ लेगा। ये भले ही रिकॉर्डेड क्लास है, लेकिन आप उसी तन्मयता के साथ जुड़िए जिस तन्मयता के साथ आप बाकी क्लासेस में जुड़ते हैं, और हर प्रश्न को एक बहुत ही महत्वपूर्ण और उम्दा प्रश्न समझ करके इसके साथ न्याय करिए। आगे बढ़ते हैं दोस्त, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, एक दो तीन चार सभी। सारनाथ स्तंभ, सांची स्तंभ, ध्यान दीजिए, कोल्हुआ स्तंभ और लौरिया नंदनगढ़, अरराज नहीं, नंदनगढ़, इन सभी जगहों पर, इन सभी स्थानों पर अशोक का जो अभिलेख है, अशोक का जो स्तंभ है, उसके शीर्ष पर सिंह बने हैं। दोस्तों, अशोक के स्तंभ की क्या विशेषता है? क्योंकि अशोक के स्तंभ से यूपीएससी, पीएससी तथा अन्य परीक्षाओं में प्रश्न आते रहते हैं। अशोक के स्तंभ पर यह भी आक्षेप लगता है कि वह ईरानी संस्कृति से, ईरान से, ईरानी स्थापत्यों से, पर्सियन जिसे कहा जाता है, से प्रभावित है।
क्योंकि साइरस, डेरियस, इन लोगों ने भारत पर आक्रमण किया, लंबे समय तक इस क्षेत्र पर शासन किया, खासकर पश्चिमोत्तर भारत के कुछ क्षेत्रों पर अपना बीसवां छत्र बनाया, उनका प्रभाव भारत पर पड़ा और वहीं से अशोक को प्रेरणा मिली होगी, ऐसा तमाम विद्वान मानते हैं। लेकिन अगर हम वहाँ के स्थाप, वहाँ के स्तंभ को देखें और अशोक के स्तंभ को देखें तो हमें तमाम अंतर दिखाई देता है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि अशोक के स्तंभ की विशेषताएँ क्या है, ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। उसी के आधार पर आप उसकी तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। तो दोस्त, अशोक का जो स्तंभ है वो चबूतरे पर नहीं बना है, सीधे ज़मीन पर खड़ा है, जबकि पर्सिया के स्तंभ जो है वो चबूतरे पर बने हैं। अशोक का जो स्तंभ है वो एकाश्मक है, एक ही पत्थर को तराश कर बनाया गया, जबकि पर्सिया के जो स्तंभ है वो एकाश्मक नहीं है। अशोक के जो स्तंभ है वो आधार से शीर्ष की तरफ़ शंकुआकार थोड़ा पतला होता चला गया है, लेकिन पर्सिया में ऐसा नहीं है, वो नीचे से ऊपर तक बराबर है। इसके अलावा अशोक के स्तंभ की कुछ अन्य विशेषता भी है, जैसे स्तंभ के ऊपर डिज़ाइन नक्शा कुछ ऐसा बना है ना, जैसे ऊपर जाएँगे तो अवांगमुखी कमल, उसके ऊपर एक चक्र, चक्र के हम चौकी भी कहते हैं, चौकी या चक्र, उसके ऊपर शीर्ष पर कोई ना कोई पशु, पशु का चित्र का निर्माण, पशु, सब एकाश्मक। यह अपने आप में एक कला का उन्नत और उत्कृष्ट उदाहरण है। और ढेर सारी विशेषताएँ अशोक स्तंभ की। यह यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछता रहता है, इसको ध्यान से समझिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। अपने ऊपर निर्भर पत्नी और बच्चों के लिए समुचित व्यवस्था किए बिना भिक्षु बनने वाले व्यक्ति के लिए किसने दंड की व्यवस्था की थी? किसने दंड की व्यवस्था की? कहने का क्या मतलब है? किसी व्यक्ति के ऊपर यदि उसके पत्नी और बच्चों की ज़िम्मेदारी है और वह उस जिम्मेदारियों से मुँह मोड़ लेना चाहता है और संन्यास लेना चाहता है, भिक्षु बन जाना चाहता है, तो कौटिल्य कहता है ऐसे लोगों को दंड मिलना चाहिए।
अगर उन्हें करना भी है तो उनकी समुचित व्यवस्था करिए। मैंने पहले ही आपको उत्तर बता दिया। यह बहुत ही चर्चित क्वेश्चन है। यहाँ विकल्प मनु, याज्ञवल्क्य, कौटिल्य और नारद दिया हुआ है। इसका सही उत्तर है कौटिल्य। जितने लोगों को मालूम था वो तो ठीक है, अपने आप को सही समझिएगा। मैंने इस, ऐसा क्यों किया, इसको, इस पर एक लेक्चर आपको कंडक्ट करना है, थोड़ा सा पाँच मिनट नहीं दो मिनट सुनिए ध्यान से। बात ऐसी है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जब ढेर सारे संप्रदायों का उदय हुआ, उसमें बौद्ध जैन संप्रदाय काफी लोकप्रिय हुए। बहुत से भिक्षु, भिक्षुणी, श्रावक, श्राविकाएँ हुए, इनकी संख्या लाखों पहुँच गई, कई लाखों पहुँचती चली गई। इसी बीच ऐसे पुरुषों की संख्या ज्यादा थी जो इनमें पुरुषों की संख्या ज्यादा थी, और उनमें भी कुछ ऐसे पुरुष थे जो सिर्फ इसलिए बौद्ध संघ में जाना, भिक्षु बन जाना पसंद करते थे क्योंकि वो उनके अंदर अकर्मण्यता आ गई थी, निष्क्रमणता, अकर्मण्य हो गए थे, तब वो निष्क्रमण करना चाहते थे, घर छोड़ के चले जाना चाहते थे, पत्नी और बच्चों की ज़िम्मेदारी उठाना नहीं चाहते थे। इससे वह पत्नी और बच्चा क्या करेगा, बेबस लाचार हो जाएगा। राज्य के ऊपर इस तरह के संकट आ जाते थे, वो अनाथ हो, हो सकते थे, उनका मिसयूज, दुरुपयोग हो सकता था। तब कौटिल्य ने एक बहुत अच्छी व्यवस्था दी कि अपने ऊपर निर्भर पत्नी और बच्चों के प्रति समुचित व्यवस्था किए बिना, ध्यान दीजिएगा, कोई व्यक्ति भिक्षुक नहीं बनेगा। अगर भिक्षुक बनता है तो दंड का अपराधी है, वो दंड का भोगी है, उसे अपराध समझा जाएगा और दंड का भागी है। ध्यान समझिए, यह उस युग में बढ़ते सन्यास का को प्रमाणित करता है। लेकिन कहते हैं ना कि गेहूँ के साथ घुन भी पिसता है, और यह भी है कि कई बार सन्यास का आवरण ओढ़े आवरण ओढ़े ऐसे लोग जो अपने उत्तरदायित्व से मुख मोड़ लेना चाहते हैं, भिक्षु बनने का ढोंग करते हैं। इन्हीं व्यवस्था को रोकने के लिए कौटिल्य ने ऐसा दंड का प्रावधान किया था। तो क्वेश्चन नंबर टेन मुझे लगता है आप में से किसी को समझने में दिक्कत नहीं आएगी। ओके, आगे। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में वर्णित है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म स्वीकार कर लिया था? कौन सा ग्रंथ ऐसा बताता है? Option A Acharanga Sutra, option B Bhagavati Sutra, option C Parishisht Parvan और ऑप्शन डी उवास गदशाओ। ये आपके सामने चार विकल्प है। आचारांग सूत्र, भगवती सूत्र, परिशिष्ट पर्वन, उवास गदशाओ। बताइए क्या सही उत्तर होगा? अपने अपने तर्क दीजिए। क्वेश्चन नंबर 11 बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। अपने अपने तर्क अवश्य दें क्वेश्चन नंबर 11 में, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अपना उत्तर चेक करिए। जैन ग्रंथ परिशिष्ट पर्वन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैन ग्रंथ परिशिष्ट पर्वन से हमें एक बहुत बड़ा, एक बहुत अच्छा इंफॉर्मेशन मिलता है। वो इंफॉर्मेशन ये है कि चंद्रगुप्त मौर्य, जो मौर्य वंश का संस्थापक था, ने जैन धर्म स्वीकार कर लिया। बात कुछ ऐसी है दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य के शासन के अंतिम दिनों में, चंद्रगुप्त मौर्य के शासन के अंतिम दिनों में मगध में एक अकाल पड़ा, लंबा अकाल पड़ा। इस अकाल से लोग त्राही त्राही करने लगे थे। उस समय बौद्ध, उस समय जैन धर्म के दो बड़े आचार्य थे, स्थूलभद्र और भद्रबाहु।
इन आचार्यों में से भद्रबाहु ने अपने अनुयायियों के साथ मगध छोड़कर दक्षिण जाने का निश्चय किया, जबकि स्थूलभद्र अपने अनुयायियों के साथ वहीं रह गए। भद्रबाहु दिगंबर जैन संत थे और स्थूलभद्र श्वेतांबर। इसी समय माना जाता है कि भद्रबाहु जो दक्षिण चले गए, उन्हीं के साथ मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य भी चला गया और श्रावण बेलगोला की गुफाओं में, श्रावण बेलगोला की पहाड़ियों पर रहते हुए उसने संलेखना या संथारा पद्धति से अपना प्राण त्याग दिया। इसकी जानकारी हमें जैन साहित्य परिशिष्ट पर्वन से मिलती है, जो काफी महत्वपूर्ण है। किसी न किसी रूप में अलग-अलग तरीके से संथारा, संलेखना, श्रावण बेलगोला की पहाड़ियां, चंद्रगुप्त मौर्य, दिगंबर, श्वेतांबर, स्थूलभद्र, भद्रबाहु के बारे में पूछा गया है। इसलिए इस एरिया को आप बहुत इंपॉर्टेंट मानिएगा कि आने वाले परीक्षा में आपसे भी जैन धर्म के इस सेक्शन से, इस क्षेत्र से क्वेश्चन पूछेगा। Overall next question, question number 12, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। यही सिंपल है। तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। एक तरफ स्थान है और दूसरी तरफ अशोक शिलालेख का प्रकार है। अशोक के बहुत से शिलालेख हैं, उनके प्रकार, और दूसरी तरफ स्थान कालसी, सन्नति, रामपुरवा, पानगो रारिया या पानगोरिया। अब दूसरी तरफ है बृहद स्तंभ लेख, बृहद शिलालेख, लघु शिलालेख, गुहालेख। अब इसी के आधार पर आपको बताना है सुमेलित करके कि सही उत्तर क्या होगा। Option A B C D, आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए क्या सही जवाब क्या होगा। प्रयास करिए सभी लोग और अपने प्रयास को चेक करिए। जब मैं सही उत्तर बताता हूं तो उसके साथ चेक करिए, आपको अपना मूल्यांकन स्वयं करना है। अपनी सफलता अपने हाथों में है दोस्त। जितने लोग ये सोच रहे हैं कि हो जाएगा, उनको ये भी समझना चाहिए कि कैसे होगा। होने का तरीका यही है, प्रत्येक दिन आपने नया क्या सीखा। कई बार क्या होता है ना कि जैसे सपोज करिए कि परीक्षा में सौ क्वेश्चन आए तो सौ में से एक दो क्वेश्चन गलत ही हैं, हो सकता है क्वेश्चन ही गलत पूछा गया हो, तो आपका पूरा दिमाग उसी एक दो क्वेश्चन पर चला जाता है। उस अंठानवे या निन्यानवे क्वेश्चन जहाँ से आप सही करके सफल हो सकते हैं वहाँ नहीं जाता, बल्कि आपका वहीं जाना चाहिए, उसी पर कंसंट्रेट होना चाहिए। अपने विकल्प जरूर दीजिए। चलिए ध्यान से समझिए सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे समझिएगा। देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा। कालसी बृहत शिलालेख। कालसी क्या है बेटा? बृहत शिलालेख। ओके, सन्नति, सन्नति लघु शिलालेख है, बहुत इंपॉर्टेंट है। शिलालेख है दोनों, कालसी शिलालेख लेकिन बृहद है, सन्नति शिलालेख ही है लेकिन लघु है। ओके, आगे ध्यान देना। रमपुरवा बृहद स्तंभ लेख, रमपुरवा का स्तंभ लेख है। रमपुरवा से आप टिक कर सकते थे, ये रमपुरवा ही आपको सही करा सकता था, हालाँकि दो विकल्पों में ध्यान दीजिए। तो बचा क्या? पानगुरारिया या पांगोरिया, ये है गुहा लेख। इस हिसाब से मिलाएँगे तो आपका सही उत्तर क्या निकल कर आएगा? Option C is right answer. मिलाइए, मिलाइए कितने लोगों का सही हुआ। It's very very important question, it's very very important question. ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं और आपको इस तरह के क्वेश्चंस की जानकारी होनी भी चाहिए। ऐसे ही क्वेश्चन जो छात्र कर जाते हैं ना, उनका आप सोचते हो कि उनका उसका अतिरिक्त कैसे हुआ, इसी तरह हो जाता है। ठीक है, ओवरऑल तो ये रहा आपका question number, question number twelve. Question number thirteen काफी इंपॉर्टेंट है। बिंदुसार के दरबार में मेगास्थनीज के स्थान पर सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम के, ध्यान समझिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, राजदूत के रूप में कौन आया था?
बिंदुसार के दरबार में मेगस्थनीज के स्थान पर सीरिया के शासक एंटियोक्लीज या एंटियोकस प्रथम के राजदूत के रूप में कौन आया था? Option A Diodorus, option B Arrian, option C Dionysius और ऑप्शन डी डिमैकस या डाइमेकस। बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। डिमैकस को डायमेकस भी कहा जाता है। अपना अपना उत्तर दीजिए। कौन आया था? ज़रूर उत्तर दें। प्रश्न बहुत आसान है उन लोगों के लिए जिन लोगों ने इसको पढ़ा होगा। जो लोग नहीं पढ़े होंगे वो डायोडोरस है या डायोनीसियस है या डिमैकस है, इस पे कंफ्यूजन में होंगे। आपका सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर तेरह का डायमेकस। डायमेकस या डिमैकस, ध्यान दीजिएगा, ये सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम का राजदूत था, जो बिंदुसार के दरबार में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेगस्थनीज के स्थान पर आया था। ध्यान दीजिए, मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था। और अभी आपने पढ़ा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, जब सिंहासन त्याग दिया अपने बच्चे के पक्ष में। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने सिंहासन का त्याग किया है। क्या किया? त्याग किया है अपने बच्चे के पक्ष में। वो न युद्ध में मारा गया है, न उसकी सामान्य मृत्यु हुई है। उसकी, उसके बाद उसकी सत्ता उसके पुत्र बिंदुसार को जो मिली है ना, वो इसलिए मिली इस समय क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने सत्ता का त्याग किया है। ध्यान समझिएगा। और उसी के शासनकाल में सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम का राजदूत डिमैकस या डायमेकस आया था मेगस्थनीज के स्थान पर। क्वेश्चन नंबर चौदह, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मेगस्थनीज के अनुसार भारत में अकाल नहीं पड़ता था और न ही यहां दास प्रथा थी। पहला स्टेटमेंट है। दूसरा, ये पहला स्टेटमेंट है। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह का एक क्या बेटा, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, इसने पांड्य राज्य में इसने पांड्य राज्य में तीन सौ पैंसठ ग्राम बताया। मतलब ये तीन सौ पैंसठ ग्राम मतलब गाँव, ग्राम है, ग्राम, वज़न वाला ग्राम नहीं, इज इट राइट, गाँव। इसने पांड्य राज्य में, इसने मतलब मेगास्थनीज ने पांड्य राज्य में तीन सौ पैंसठ ग्राम है ऐसा बताया और यहाँ की शासिका पांड्या को बताया। पाटलिपुत्र के सैन्य एवं नगर प्रशासन का विस्तृत विवरण कौटिल्य देते हैं ये। और चौथा, मेगास्थनीज के अनुसार भारतीयों के पास लिखित कानून था। आपको बताना है कि ध्यान समझिए, इनमें से सत्य कथन कौन सा है, बताइए। इनमें से सत्य कथन कौन सा है आपको बताना है। ऑप्शन ए केवल दो, केवल चार, ऑप्शन बी तीन एवं चार, ऑप्शन सी एक एवं और दो, ऑप्शन डी दो और चार। बताइए इसमें सत्य कथन क्या है। सत्य कथन चुनेंगे तो बताइए इसमें सत्य कथन क्या है, इसमें सत्य कथन क्या है बताएँ। मुझे लगता है कि आप लोगों ने अपना जवाब लिख लिया होगा। अब देखिए बेटा, इस क्वेश्चन को समझिए। मेगस्थनीज के अनुसार भारत में अकाल नहीं पड़ता था और न ही यहाँ दास प्रथा थी। इज इट राइट? अगर सत्य कथन चुनेंगे, इस प्रश्न में थोड़ी सी एक गड़बड़ी हुई है इसके प्रश्न के बनाने में। मैं यहाँ पर एक ऑप्शन और रख रहा हूँ, ऑप्शन नंबर एक। मेगस्थनीज के अनुसार, ऑप्शन में मेगस्थनीज के अनुसार भारत में अकाल नहीं पड़ता था ना ही दास प्रथा थी। यह सही है, वास्तव में सही नहीं है, लेकिन मेगस्थनीज के अनुसार सही है। किसके अनुसार सही है? अकॉर्डिंग टू मेगस्थनीज, मतलब मेगस्थनीज ऐसा कहता है कि भारत में अकाल नहीं पड़ता था और ना ही यहां क्या थी, दास प्रथा थी। इस अब देखिए, इसने पांड्य राज्य में तीन सौ पैंसठ ग्राम बताया और यहां की शासका पांड्या बताया, सरासर गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं। कॉन्सेप्ट पकड़िए। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात हम कर रहे हैं और चौदह एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब यहां पे समझिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब इसमें आपको दोनों स्तर पे मैं बता दूँगा कि किस स्तर पे क्या-क्या जवाब होने चाहिए। अगर असत्य पूछे तब और सत्य पूछे तब। <clears throat> ओके, ध्यान समझ।
और आपको यह भी पता है कि पाटलिपुत्र के सैन्य और नगर प्रशासन का विवरण कौटिल्य नहीं देता, बल्कि कौन देता है? वास्तव में इसका विस्तृत जो विवरण है, उसका विस्तृत विवरण मेगस्थनीज देता है, मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज के अनुसार भारतीयों के पास लिखित कानून था। इस क्वेश्चन के बारे में समझिए। यह स्टेटमेंट एक बड़ा ही विवादित स्टेटमेंट है, लेकिन हम जानबूझ के इसको आपके सामने रखा हूँ ताकि इसके माध्यम से कुछ हम क्लियर कर दें कि वास्तव में होना क्या चाहिए। ओके, तो देखिए ध्यान से। लिखित रूप से कोई भी कानून प्राचीन काल में आ, अगर स्मृतियों को मान लें, धर्म ग्रंथों को मान लें, तब तो था। कौटिल्य ने अगर उस समय अर्थशास्त्र लिखा और उसी के आधार पर उसका राज्य चलता रहा हो, तब तो था। इज इट राइट? लेकिन इसका ऐसा कोई स्पष्ट विवरण हमें मेगस्थनीज नहीं देता, मेगस्थनीज नहीं देता। इस हिसाब से इसका केवल पहला ही आंसर सही होना चाहिए। तो आप लोग जो विकल्प दिया है, इस विकल्प के आधार पर मत जाइएगा, इसमें त्रुटि है। सिर्फ आप किस पे जाएँगे, इसके पहले स्टेटमेंट पे जाएँगे और कहीं नहीं, ठीक है? बस इतना ध्यान रखिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अर्थशास्त्र में कितने तीर्थ या प्रशासनिक विभाग जिसे कहते थे का उल्लेख मिलता है, बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। अर्थशास्त्र में कितने तीर्थ या तीर्थ या प्रशासनिक विभाग का उल्लेख मिलता है, बताएँ। ऑप्शन ए सोलह, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी पांच और ऑप्शन डी अट्ठारह। बताइए क्या सही उत्तर होगा, क्या सही उत्तर होगा, सही उत्तर क्या होगा? <clears throat> सब लोग अपने जवाब दीजिए। अभी थोड़ी देर पहले मैंने तीर्थ और अध्यक्ष की चर्चा की थी, अब अपना उत्तर चेक करिए। अट्ठारह, ध्यान समझिएगा, तीर्थ की चर्चा करता है, जो सर्वोच्च यहाँ के सर्वश्रेष्ठ अधिकारी, सबसे बड़े अधिकारी माने जाते हैं। अट्ठारह, यह चर्चा अर्थशास्त्र में की गई है। आगे चलकर उन्नीसवां तीर्थ जुड़ जाता है धम्म महामात्र अशोक के समय, इसका भी ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है। ओवरऑल Next question question number sixteen. मौर्य काल में समापा का समीकरण किससे स्थापित किया जा सकता है? समापा का समीकरण किससे स्थापित किया जा सकता है? ब्रह्मगिरी से, धौली से, गिरनार से या जौगढ़ से? महत्वपूर्ण है। किससे? ब्रह्मगिरी से, धौली से, गिरनार से या जौगढ़ से? समापा का संबंध किससे निर्धारित किया जाए जा सकता है? बताइए, ऑप्शन दीजिए। क्वेश्चन नंबर सोलह बहुत महत्वपूर्ण है। सोलह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। अपना उत्तर चेक करिए सब लोग। जौगढ़, जौगढ़ से सम, का समीकरण जो है वो समापा से लगाया जाता है। Is it right? समापा क्षेत्र क्या है? जौगढ़ से है। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अशोक का कौन सा उत्तराधिकारी देवानाम प्रियदसी या देवानाम प्रिय, दस नहीं, देवानाम प्रिय, प्रिय मतलब प्रिय कहलाता है, दसी नहीं बेटा। अशोक का कौन सा अधिकारी देवानाम प्रिय, देवताओं को प्रिय कहलाता है? यह उपाधि प्राय अशोक के लिए हम जानते हैं, लेकिन अशोक के अलावा भी है जिसे देवानाम प्रिय कहा जाता है, वो कौन है बताइए। ऑप्शन ए, अपने अपने उत्तर दें, अपने अपने उत्तर दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। बताइए। कुणाल, दशरथ, शालिकुश या संप्रति? चलिए चेक कर लीजिए। देवानाम पिय दशरथ के लिए प्रयोग हुआ है। किसके लिए प्रयोग हुआ है? देवानाम पिय दशरथ के लिए प्रयोग हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दशरथ के लिए। कई बार तो ये पूछता भी है, आप अगर देवानाम प्रिय पूछ लेता और प्रश्न में क्या करता, अशोक नहीं होता। ध्यान समझना, अशोक।
अशोक हटा देता और पूछता कि इनमें से किसे या किनको, एक से अधिक भी हो सकता, देवानाम पिय की उपाधि प्राप्त है, तो उस समय तो दशरथ के साथ अशोक भी हो जाता ना, लेकिन न पता हो तो सिर्फ आप दशरथ, सिर्फ अशोक मार के चले आएँगे। इसलिए यह बहुत महत्वपूर्ण है कि यह उपाधि किसे प्राप्त है, यह उपाधि दशरथ को प्राप्त है। आगे ध्यान दीजिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। सूची एक शासक, सूची दो राजदूत। शासक में चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, भागभद्र। और राजदूत में हेलियोडोरस, डीमेकस या डायमेकस, डायोनीसियस और मेगस्थनीज। अब इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मानिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसको एक क्वेश्चन भी मान सकते हैं और चार क्वेश्चन भी मान सकते हैं। अब इसके आधार पर अपने विकल्प चुनिए, पर्याप्त सोच समझकर उत्तर दीजिए। पढ़ा हुआ है, पहले एलिमिनेशन प्रोसेस के आधार पर उत्तर दीजिए, सोच समझ कर उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। चलिए अब अपना उत्तर चेक करिए। और सबसे सिंपल तरीका क्या बताया गया था? सबसे सिंपल अभी चर्चा हुई, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आए? मेगस्थनीज। एलिमिनेशन प्रोसेस क्या कहलाता है? कहता है ए में देखिए चार कहां है। अगर ए का उत्तर चार आप सौ फीसदी जानते हैं कि हंड्रेड परसेंट यही होगा, तो फिर तो ऑटोमेटिक ए का देखिए ए के चार दो ही जगह दिख रहे हैं, है ना, ये दो तो गायब हो गए। इसका मतलब आपकी प्रायिकता जो अब जब चार ऑप्शन होते हैं, एक दो तीन चार ऑप्शन होते हैं, तो प्रायिकता एक बटे चार होती है ना, सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब आपके सामने प्रायिकता कितनी आ गई, एक बटे दो, यानी फिफ्टी परसेंट। और इस बात का सब लोग ध्यान रखिएगा, जिन प्रश्नों में आपकी प्रायिकता एक बटे दो आ जाए ना, यानी फिफ्टी परसेंट आ जाए, तो उन प्रश्नों को जरूर अटेम्प्ट करिए। ऐसे प्रश्न जरूर अटेम्प्ट करने चाहिए। अब देखिए बेटा, जब आपने पहले से ही निकाल लिया तो देखिए चार सिर्फ दो ही विकल्प में है, तो या तो ये सही होगा बी सी या डी, दो में से कोई एक ही सही होगा, सब सही तो हो नहीं सकता, कंफर्म है ना। सिर्फ आप देखिए दो सही होगा। अब अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया, अभी थोड़ी देर पहले बताया गया कि बिंदुसार के दरबार में कौन आया था? डायमेकस, डीमेकस या डायमेकस।
अब बताइए तो दो विकल्प किसमें है? या तो सी में है या ए में है। ए पहले ही बाहर हो चुका है, सी बच रहा है, तो इस आधार पे भी आपका उत्तर तो सही निकल गया। देखिए इस आधार पे भी उत्तर आपका सी निकल गया, निकला नहीं निकला? देखिए कितना कितना क्लियर है। अब अशोक के समय कौन आया? अशोक के समय डायोनीसियस आया। आप इसको याद कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, मैंने कहा इसको याद कर लीजिए। और आपको मालूम है हेलियोडोरस काशीपुत्र भागभद्र के दरबार में आया, गरुड़ स्तंभ की कहानी, भागवत धर्म स्वीकार किया, इससे जुड़ी हुई पूरी बातें हैं। तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इससे एक प्रश्न नहीं बनते, इससे चार प्रश्न बनते हैं। इसको सब लोग याद करिए और एलिमिनेशन प्रोसेस को जरूर सीखिए। एलिमिनेशन प्रोसेस सीखने से मैं बार-बार बोलता हूं कि आप चार पांच क्वेश्चन तक सही, एक्स्ट्रा सही कर सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स होते हैं बेटा। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19, अशोक के राज्याभिषेक के कितने वर्ष बाद कलिंग का युद्ध लड़ा गया? कितने वर्ष बाद लड़ा गया? प्रश्न यह है। पहले, पांचवें, आठवें, तेरहवें वर्ष बाद, किस वर्ष में नहीं, कितने वर्ष बाद, after how many years. Okay, बताइए। उत्तर आपके सामने चार हैं, अपने अपने उत्तर दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए पहले वर्ष बाद, ऑप्शन बी पांचवें वर्ष बाद, ऑप्शन सी आठवें और ऑप्शन डी तेरहवें। क्वेश्चन नंबर 19, बताइए। अब अपना उत्तर चेक करिए, अपना उत्तर चेक करें। कलिंग का युद्ध, इससे जुड़े प्रश्न आगे भी बने, आगे भी हो सकते हैं। कल के प्रैक्टिस सेट में भी हम मौर्य काल से ही क्वेश्चन लाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण। इज इट राइट? तो इसे समझिएगा। पहले, पांचवें, आठवें और तेरहवें, तीन आपके चार ऑप्शन है। शासनकाल के नौवें वर्ष, in ninth year and after eight year, अर्थात आठ वर्ष बाद।
आठ वर्ष बाद और नौवें वर्ष में कलिंग का युद्ध लड़ा और जो धम्माशोक, जिसे हम कहते हैं, क्या बोलते हैं? धम्माशोक, वो बना। इसके पहले वो चंडाशोक था, क्योंकि इस युद्ध में वह इतना माना जाता है कि हिंसा देखा कि उसका हृदय द्रवित हुआ और वो युद्ध नीति त्याग कर धम्म नीति को अपना लिया। हालाँकि इसके अलग अलग तर्क भी बहुत व्यवस्थित रूप से दिए जाते हैं। निम्नलिखित में से किसने सिकंदरिया में, सिकंदरिया, अलेक्जेंड्रिया में भारतीय ग्रंथों के अनुवाद को सुरक्षित रखने हेतु एक पुस्तकालय की स्थापना की? Option A Antioch, option B Ptolemy Philadelphus second, option C Antikin and option D Alexander. बताइए कौन है? Antioch, Ptolemy Philadelphus second, Antikin और एलेक्स सुंदर। क्या सही जवाब होगा? अपना अपना उत्तर ज़रूर दीजिए और इसे इसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ समझिएगा कि इसे याद कर जाइए। जिन लोगों को याद ना हो ना, उसको इसे याद भी कर जाएँगे इसी बहाने। क्वेश्चन नंबर 20 को बहुत महत्वपूर्ण समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों इसे मिलाइए, अपना अपना उत्तर मिलाइए। मैं सही उत्तर देने जा रहा हूं। Ptolemy Philadelphus second, Ptolemy Philadelphus second जो है उसने क्या किया था? भारतीय ग्रंथों के अनुवाद को सुरक्षित रखने हेतु एक पुस्तकालय की स्थापना की। सोचिए इन यूनानियों को, यूरोपियों को, आपको अपनी संस्कृति पर गर्व नहीं हो पाता, आपको अपने ज्ञान विज्ञान पर गर्व नहीं हो पाता, और आप ही की पुस्तकों को पढ़ करके वहाँ से ज्ञान विज्ञान और अनेक सामग्रियों को उन्होंने ग्रहण किया और अपने शब्दों में अपने तरीके से उसे अभिव्यक्त कर दुनिया में अग्रदूत बने। ये है भारतीय संस्कृति, भारतीय कला, भारतीय स्थापत्य, भारतीय ज्ञान विज्ञान की प्राचीन धरोहरें हैं। उसके अनुवाद को ले जाकर के टॉलमी फिलाडेल्फस ने क्या बनाया था? एक पुस्तकालय का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन, किस अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का नामोल्लेख है? किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का नाम उल्लेख है? यह बताना है आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट है। Option A Shahbazgarhi option B Rudradaman का जूनागढ़ अभिलेख, ऑप्शन सी मास्की लेख, ऑप्शन डी स्कंदगुप्त का जूनागढ़ अभिलेख। बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बताइए कहाँ पर चंद्रगुप्त और अशोक दोनों के नाम का उल्लेख मिलता है? बताइए। यानी यानी दादाजी और उस, उनके पौत्र, है ना? यानी पौत्र और उनके दादाजी, है ना? अशोक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य का पौत्र है। ओके, किसमें उल्लेख है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, अपना अपना आंसर मिलाइए। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, जो संस्कृत का पहला अभिलेख है, ब्राह्मी लिपि में लिखा है, चंपू शैली में, जिसमें रुद्रदामन की उपलब्धियों का वर्णन है, उस अभिलेख में हमें क्या मिलता है? ये चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के नाम का उल्लेख भी मिलता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। किस, कितने लोगों का सही हुआ, अपना अपना उत्तर बताइए। आप में से कितने लोगों का सही हुआ, इसके हिसाब से अपना उत्तर चेक करिए और बताइए कि कुल कितने क्वेश्चन आपके 21 में सही हुए। आज यहाँ तक ये 21 क्वेश्चन ही नहीं है, इसको, इससे आप 40-50 क्वेश्चन बना सकते हैं, इतने महत्वपूर्ण हैं। इन सबको याद कर जाइए जो आपने गलत किया है और तैयार रहिए अगले टेस्ट के लिए। कल प्रैक्टिस सेट दूसरा हम लेकर आएँगे। इस होली में आप सबको आपके मित्र डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल की तरफ से, आपके शिक्षक डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल की तरफ से बहुत बहुत बधाइयां, शुभकामनाएं। अच्छे से खेलिए, मस्ती करिए, लेकिन पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.